नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. दोस्तों, हम बात कर रहे हैं सूर्य की और 16 नवंबर 2018 को सूर्य का राशि परिवर्तन हो रहा है। सूर्य अपने मित्र राशि वृश्चिक राशि में जाएंगे जो कि मंगल की राशि है। और सूर्य के इस राशि परिवर्तन से देखिए दोस्तों, वैसे तो सूर्य आँख, हड्डी, पेट, हार्ट और स्वास्थ्य का कारक माना जाता है। और अभी तक सूर्य तुला राशि में नीच के होके चल रहे थे, अब वृश्चिक राशि में जब आएंगे तो बहुत राहत मिल जाएगी सबों को। तो दोस्तों, ये थी वृश्चिक राशि में सूर्य के प्रवेश का। अब हम बात करते हैं कि ये सूर्य है क्या, ग्रहों का राजा है सूर्य और आँख, हड्डियों जैसे आपको बतलाया, इन सभी चीज़ों का कारक है। और मित्र के घर में सूर्य जाएंगे तो बहुत अच्छा है। अगर हम दोस्तों मेष राशि की बात करते हैं तो इनका स्वामी स्वयं सूर्य है। मेष राशि वालों का संतान का स्वामी भी सूर्य है और आपके राशि में पढ़ाई का, एजुकेशन और मान सम्मान का भी कारक है सूर्य। बुध और गुरु के साथ सूर्य जा रहे हैं। पहले ही की अपेक्षा स्थितियां आपकी अच्छी हो जाएंगी। आपके तमाम तरह के जो परेशानियां अब तक चल रही थी उन सभी परेशानियों से आप मुक्त हो जाएंगे। तो दोस्तों, ये परिवर्तन आपके लिए अच्छा है। वृष राशि, सुख साधन का स्वामी है सूर्य आपकी राशि में। अगर अपना मकान लेने की सोच रहे हैं, आप सोच रहे हैं, आप चाह रहे हैं कि कोई नई फैक्ट्री इंडस्ट्री खोलें या फिर किसी चीज़ का आप नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं, आप ट्राई कर रहे हैं, सोच रहे हैं तो बहुत अच्छा समय है। आप अगर विदेश जाने की सोच रहे हैं तो आप विदेश भी जा सकते हैं। आप नौकरी करते हैं तो वहाँ पे ट्रांसफ़र, प्रमोशन, पोस्टिंग सब कुछ होने के योग है। यानी कि कुल मिला के वृष राशि वालों के लिए बहुत अच्छा है ये सूर्य का राशि परिवर्तन। दोस्तों, वृष राशि वालों, आपको ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। बात करें अगर मिथुन राशि की तो सूर्य के मित्र के घर में रहने से आपको मुकदमों में विजय मिलेगी। अपने भाई बहन बहन का आपको साथ मिलेगा, यानी अपनों का साथ मिलेगा। आपका पराक्रम में वृद्धि होगी। अगर आप विदेशियों से या विदेश से कोई कार्य करते हैं तो आपको, या सोच रहे हैं तो बहुत अच्छा समय है, आप विदेश भी जा सकते हैं, आप चाहे तो विदेश। साथ ही साथ दोस्तों, कर्ज से भी मुक्त आप होंगे इस समय। ये बहुत अच्छा समय है। आप नए कार्य की शुरुआत करने के साथ साथ कर्ज से भी मुक्ति आपको मिल जाएगा। तो मिथुन राशि वालों, आपके लिए भी ये परिवर्तन अच्छा है। अब हम बात करते हैं अगर कर्क राशि की, तो धन का स्वामी सूर्य है आपकी कुंडली में और यहाँ पर सूर्य आपको अच्छी वाणी देगा और अपनों का साथ देगा। अपनों से आपको लाभ होगा, यानी धन वगैरह आपके पास आ सकते हैं। साथ ही अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं, आप स्टूडेंट हैं तो आपके लिए ये पढ़ाई का समय के लिए बहुत अच्छा है। आप अगर किसी फ़िल्म मीडिया वाले क्षेत्र में हैं तो आपकी वाणी प्रभावशाली रहेगी। आप अपनी वाणी के बल पे सबों को अपने बस में कर लेंगे। कहने का मतलब अपने कार्य आप निकाल लेंगे और नए कार्य की शुरुआत भी आप कर सकते हैं। परिवार में भी प्यार बना रहेगा। तो कर्क राशि वालों के लिए भी अच्छा समय है। सिंह राशि वालों, आपका स्वामी स्वयं सूर्य है और स्वास्थ्य पर लेकिन आपको यहाँ पर ध्यान देने की ज़रूरत है। पूरे एक महीने तक मान सम्मान में वृद्धि होगी। ये बहुत अच्छा बहुत अच्छा समय है, इसका पूरा फ़ायदा उठाइए। और दोस्तों, अगर आप गायत्री मंत्र का पाठ करते हैं या फिर भगवान सूर्य को एक लोटा जल अर्पित करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा, आप ज़रूर कीजिए। दोस्तों, अगर हम बात करें कन्या राशि की तो यहाँ पर सूर्य आपको हर क्षेत्र में तरक्की दिलाएगा और मान सम्मान दिलाएगा, क्योंकि सूर्य बहुत अच्छे पोजीशन में है। कन्या राशि वालों को इन सभी चीज़ों का इनको लाभ मिलेगा, बेनिफिट मिलेगा। कन्या राशि वालों, आप खुश हो जाइए, ज़्यादा टेंशन की करने की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पर सूर्य सब कुछ दे रहा है, नॉर्मली ज़्यादा परेशान ना हो। साथ ही साथ आपकी वाणी भी अच्छी रहेगी, मधुर रहेगी और लोगों पर अपना प्रभाव छोड़ने में आप कायम रहेंगे। तो दोस्तों, ये थी कन्या राशि की। अब हम बात करते हैं तुला राशि। आपकी उन्नति होगी। अगर आप व्यापारी हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा समय है। आप का नए कार्य की शुरुआत भी कर सकते हैं और अपने व्यापार में आपके बढ़ाना चाह रहे हैं तो वो भी बढ़ा सकते हैं, क्योंकि व्यापार में वृद्धि भी होगा, आपकी उन्नति भी होगी और नए कार्य की शुरुआत भी हो रही है। साथ ही साथ आपके लिए ये समय बहुत अच्छा है, पूरा एक महीना आप जम के फ़ायदा उठाएँ। दोस्तों, बात करते हैं वृश्चिक राशि की। सरकारी क्षेत्र में आपको नौकरी मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है। रुके हुए सारे कार्य भी बनेंगे, सरकार से संबंधित जो भी कार्य है वो बन जाएगा। फंसा हुआ पैसा वापस आएगा, यानी आपका कोई पैसा लेके बैठ गया है, उधार देना नहीं चाह रहा है, वो आपको वापस मिलने के चांसेस बने हुए हैं। आप ट्राई कीजिएगा हर मंगलवार के दिन, हो सकता है आपको मिल जाए। और तमाम तरह के नए आप कार्य करेंगे जिनसे पैसा भी आपके पास आता रहेगा। धनु राशि, पिता के स्वास्थ्य पे आप ध्यान दीजिएगा और आपके रुके हुए सारे कार्य बनेंगे। और फिर अभी तक धनु राशि में साढ़े साती चल रही है, लेकिन इसमें अगर आप शनि के मंत्रों का जप कर सकते हैं तो फिर ये सूर्य का राशि परिवर्तन आपको कोई खास हानि नहीं पहुँचा पाएगा। इसलिए आप शनि का मंत्रों का जप कीजिए। ओम संग शनिचराय नमः, नहीं कुछ समझ में आता है तो जप कर सकते हैं। हम बात करें अगर मकर राशि की तो मंगल, गुरु और बुध, ये तीनों की युति मिलकर आपके लिए महापुरुष राजयोग बना रहे हैं। यानी मालव्य नाम का महापुरुष राजयोग आपको ज़िंदगी में बहुत कुछ देने वाला है। साथ ही साथ सबसे पहला सुख निरोगी काया, यानी कि ये आपके स्वास्थ्य को बेहतर करेगा। ये बहुत अच्छा समय है दोस्तों, आप अपने स्वास्थ्य के लिए भगवान सूर्य को जल देते रहें। कुंभ राशि, विवाह तय होगा, पत्नी के माध्यम से लाभ होगा, या फिर अगर आप अभी शादी आपकी तय होती है तो हो सकता है पत्नी आपकी सर्विस करती हो, सरकारी क्षेत्र में करती हो, और अगर आप लड़की हैं और शादी तय होती है तो हो सकता है आपके पति सरकारी क्षेत्र में नौकरी करते हो, यानी कि सरकारी, सरकार से सहायता प्राप्त एक दूसरे के माध्यम से भी आपको लाभ होगा, मान सम्मान में वृद्धि होगी। साथ ही साथ सूर्य बुध और गुरु की युति बनी हुई है जो आपको लाभ ही लाभ दे रहा है। कुंभ राशि वालों, आप खुश हो जाइए। हम बात करें अगर मीन राशि की, तो मीन राशि वालों को सूर्य का ये राशि परिवर्तन शत्रुओं का नाश करेगा, यानी आपको शत्रु से राहत मिलेगी। दोस्तों, इसमें एक बेनिफिट आपको मिल रहा है कि सूर्य के द्वारा आपके शत्रु आपको परेशान नहीं कर पाएंगे। हाँ, मीन राशि वाले इतने दिलदार होते ही हैं कि इनके शत्रु हो जाते हैं, लोग इनसे चिढ़ते हैं, क्योंकि ये अपने आप को ऐसा प्रेजेंट नहीं करते हैं दूसरे के सामने कि हमारे पास कुछ नहीं है, हम खाली हाथ हैं। इनके पास नहीं भी रहेगा तो भी रईसी दिखाते रहते हैं, रईसी में से रहते हैं, इसलिए लोग इनसे जलते हैं और वो शत्रु अब नाश होने वाला है।